Hello everyone, welcome to my channel my work my passion. मेरा नाम है पूजा राय और मैंने लिया है ऑर्गेन्जा कपड़ा डेढ़ मीटर। डेढ़ मीटर में हमें बनाना है सूट। सूट बनाने के लिए हमें लंबाई चौड़ाई भी चाहिए, जो कि हमने सूट लिया है उसकी लंबाई हमें देख लेनी है कि कितनी है। डेढ़ मीटर ही कपड़ा है तो मुझे उसी हिसाब से लंबाई लगानी है जिससे हमारा बाजू भी तैयार हो जाए। सो हम रखेंगे नीचे की साइड जो हमारा नीचे का पोर्शन है, फिर वहाँ से नापेंगे ऊपर तक या ऊपर से लेंगे नापेंगे हम नीचे तक। तो हमारा आ रहा है बयालीस इंच। बयालीस इंच की कटिंग हम करेंगे। थोड़ा सा हमें छोटा ही सिलना है, इतना बहुत लॉन्ग था ये, तो मैं लगा रही हूँ निशान बयालीस इंच पे। यहाँ पे ये बयालीस इंच हो गया। अब हमें दूसरे साइड भी बयालीस इंच ही लगाना है और इसके बाद ये सीधा निशान बना करके इसकी कटिंग कर लेनी है। जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है इसकी हम कटिंग कर लेंगे। ये हो गया अलग। अब इसे हमें फोल्ड करना है चार फोल्ड में। चार फोल्ड में कर लीजिए। करने के बाद ये हमारा आगे का और पीछे का दोनों साथ में ही कटिंग हो जाएगा, ये भी आप ध्यान रखें। कंधा हमने लिया है सात इंच, क्योंकि कॉलर वाला बनाना है हमें। कॉलर की कटिंग आपको कैसे करनी है ये हम इस वीडियो में बताएंगे, फुल कटिंग के वीडियो। और यहाँ से हमने चार इंच रखना है। साढ़े तीन इंच कटिंग की है, बाद में मैं हाफ इंच सिलने के बाद हल्का सा थोड़ा सा कट करूँगी। अब यहाँ से हमें आर्म होल के लिए चाहिए सात इंच और जितना भी हमारा कपड़ा बचा हुआ है यहाँ से इस तरीके से लगा देंगे। यहाँ पे हाफ इंच हमें शोल्डर डाउन करना है, तो नेक लाइन से यहाँ से हमें इस तरीके से डाउन करना है और इसे पे हमें निशान लगाना है आर्म होल पे और गले पे। यहाँ पे हमें गोल सा राउंड बनाना है। इस तरीके का अगर राउंड आपको बनाना नहीं आ रहा है, आप नए हो, तो मैंने कई सारी वीडियो में कटोरी का इस्तेमाल कैसे करना है वो भी बताया है, आप उस तरीके से भी लगा सकते हो। इसके बाद यहाँ से हमें आर्म होल से कितना नीचे जाना है, सात इंच कमर के लिए यहाँ पे निशान लगा लेंगे। अब ये देखिए सीने की चौड़ाई जो है हमारी, अगर हम नौ इंच हमारी चौड़ाई है तो हम ग्यारह इंच रखेंगे, आठ इंच है तो दस इंच रखेंगे, साढ़े हमारा साढ़े नौ है तो साढ़े दस, साढ़े आठ है तो हम साढ़े दस भी रख सकते हैं। मतलब दो इंच आपका एक्स्ट्रा चाहिए ही, चाहे आपका बच्चे हों, आप हो या आपके बुज़ुर्ग कोई महिला हो, किसी का भी सिलना है तो उसके सीने की चौड़ाई से दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा आपको रखना है।
इसके बाद आर्म होल से तेरह इंच नीचे हमने हिप के लिए लिया है। तेरह इंच नीचे बड़े लोगों के लिए बहुत है, अगर आप बना रहे हो तो।
जितना हमारा सीना रहेगा ना, उसी के हिसाब से हमें अपना हिप भी रखना है। ठीक है, सीना चौड़ा होता है, कमर पतला होता है, तो यहाँ से हमने दो दो इंच एक्स्ट्रा ही रखा है हर चीज़ के लिए, सीने के लिए भी, कमर के लिए भी और हिप के लिए भी। तो यहाँ से आप, ये हमारा सीना है, ठीक है। तो अब हमें क्या करना है, ये नीचे का साइड हम ऐसे ही रखेंगे क्योंकि हमें आगे की साइड में भी ओपन रखना है, तो हमें एक्स्ट्रा कपड़े की ज़रूरत होती है, तो वहाँ पे इस चीज़ का ध्यान रखें। अब हमें आर्म होल की साइड से कटिंग करनी स्टार्ट करनी है। यहाँ पे हमें इस तरीके से कटिंग करनी है और जहाँ तक ये हमारा तेरह इंच जा रहा है वहीं पे हमें स्टॉप करना है, यहीं तक। फिर इसके बाद यहाँ पे ये जो एक इंच है इसकी कटिंग हमें पहले करनी है। यहाँ से कटिंग करने के बाद यहाँ पे आपको देखना है कि ये जो शोल्डर के लिए है तो हाफ इंच शोल्डर हमने डाउन किया है, तो वो चीज़ आपको अच्छे से कटिंग करनी है ताकि आपकी फिनिशिंग अच्छे से बनी रहे नेकलाइन की। फिर इसके बाद हमें आगे का अलग रखना है और पीछे का हमें साइड में रखना है। फिर से हमें इसे फोल्ड करना है, फोल्डिंग करके अच्छे से कटिंग करनी है। फोल्डिंग हो गई, अब इसकी कटिंग कर लीजिए। ये कटिंग हो चुकी है। इसकी कटिंग करने के बाद अब देखिए ये हम आगे से ओपन रखेंगे तो हाथ को हम ऊपर की साइड रखेंगे। ये सिर्फ पीछे का कपड़ा है, आगे का कपड़ा हमें ऐसे नहीं कटिंग करना, वो सिंपल ही रहेगा। फिर इसके बाद हाथ को हमें ऊपर रखते जाना है और हमें सीधी कटिंग करनी है। सो बहुत ही प्यारा लगेगा आपको ये सूट। अगर आप पूरा वीडियो देखना चाहते हो, इसकी सिलाई भी देखना चाहते हो तो इसके बाद जो वीडियो आएगा उसे आप ज़रूर देखें। सो ये हमारी कटिंग कंप्लीट हो चुकी है। इसमें आपको कॉलर भी लगाना है। सो कॉलर का कैसे बनाना है, किस तरीके से मेजरमेंट लेना है, किस बकरम का इस्तेमाल करना है, ये सारी चीज़ें आपको वीडियो में बताई जाएगी। सो कटिंग कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा। और ऑर्गेन्जा कपड़ा आप बहुत ही अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकते हो। Thank you for watching.